ये बात है सन 1975 की। मंडेवार का दिन था और रात के 9:45 बज रहे थे और तभी मुझे एक मिस कॉल आया।
एडिटर साहब, MI का फोन है भाई।
ओके।
और 36 बार मिस कॉल आने के बाद मैंने उसे कॉल किया और बोला,
miss call marataru किस देबू का हो?
9 9 मीन्स 9, 9 दूनी 18, 9 3 27।
तो मैंने कहा 9 चौक 36 बार मिस कॉल क्यों मारा है? ना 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 ना, अब तो देना ही पड़ेगा।
miss call marataru किस देबू का हो?
सो और क्या चल रहा है भाई लोग? बताओ क्या चल रहा है?
मैं नहीं बताऊंगा।
तो मैं बताता हूं, bhojpuri इंडस्ट्री।
हो गन्ना बेच के चुम्मा ले हम बैसाख में।
अच्छा,
देबू चाहे 1 लाख में।
वाह वाह, यहाँ पे लोग चुम्मे के इतने ज्यादा शौकीन हैं कि चुम्मे पे तो भर भर के गाना बना हुआ है।
चिप्स खिया के लिप्स पे चुम्मा चुम्मा मांगे मास्टरवा, चुम्मा दे दे सैनिटाइजर लगा के।
और अभी तो रुको,
पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
ये बड़ी अच्छी बात कही मोहतरमा ने, नो वैक्सीन नो चुम्मा। लेकिन मोहतरमा, मैंने तो दोनों वैक्सीन लगवा ली है। सर्टिफिकेट देख ला मर दे दा एगो चुम्मा। अब इस पे भी गाना ना बन जाए। ये तो बात हो गई चुम्मे की, और अब बात करते हैं लहंगे की। टी सीरीज अपने बॉलीवुड सॉन्ग वाले चैनल पे गाना बनाते हैं कि और वहीं दूसरी तरफ bhojpuri सॉन्ग वाले चैनल पे ऐसा गाना डालते हैं।
लहंगा उठा दे रिमोट से।
अरे भाई साहब, क्यों लहंगा उठा देंगे आप? क्रिप्टो करेंसी की भी सीमा होती है। लेकिन नहीं नहीं, इनको तो bhojpuri गाने में अश्लीलता डालनी है ना।
बहुत बदतमीज है ये लोग।
नहीं भाई, अच्छे गाने भी बनते हैं bhojpuri में, लेकिन जब से इन लोगों ने अश्लीलता घुसाना चालू किया है ना, तब से सब एक जैसे हो गए हैं। जैसे इन्हीं को देख लो। भाई तुझे जीन्स ढीली चड्डी टाइट करानी है तो टेलर के पास जाना, गाना बनाने की क्या जरूरत है।
हाँ, सही पकड़े हैं।
और भाई इस गाने को मैंने थोड़ा सा और आगे देखा तो सब केटीएम लवर छपरी बॉय भरे पड़े थे।
एक मिनट, ये मेरे जैसा क्यों लग रहा है? मम्मी ये नहीं माना जाएगा। तो अभी तक आपने देखा कि bhojpuri गाने कितने अप्रतिम होते हैं, लेकिन अब इनका डांस देखने के बाद आप लोग बोलोगे ये तो अलग ही रोमांस है। ओ ये तो मेरा वाला डांस है, देखो।
1 hour later.
अरे बस कर भाई।
भाई मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा, ये लोग डांस कर रहे हैं कि गार्डन को समतल कर रहे हैं।
हाँ जल्दी जल्दी कर, थोड़ा कर तो रही हूँ, और फास्ट फास्ट कर, जल्दी कर, यहाँ जल्दी जल्दी कर लेता हूँ।
भाई श्रीदेवी का डांस देख के मोकेम्बो खुश हुआ था ना, लेकिन इनका डांस देख के फिर से गुस्सा हो गए। वो कहते हैं अरे लाले ये काय है लाले, बोटी बोटी करके कुत्तों में बांट दो।
पकड़ पकड़ पकड़।
मैं हूं बेयर ग्रिल्स। मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि आप दुनिया के कुछ बड़े ही खतरनाक बीहड़ों में कैसे जिंदा बच सकते हैं।
अगर आप अलास्का के जंगल में फंसे हुए हो और आपने पोटी कर ली और धोने के लिए पानी नहीं है, तो आप अपना पिछवाड़ा ऐसे रगड़ सकते हो। लेकिन ज्यादा दिनों तक बिना पानी के आप नहीं रह सकते, नहीं तो पिछवाड़े में पपड़ी जम जाएगी, फिर आपको आगे दिक्कत होगी। तो पानी के लिए आपको ऐसे पैर मारने हैं जमीन पर जब तक पानी ना आ जाए, क्योंकि आपके पास दूसरा जरिया रहेगा नहीं। नहीं भाई ऐसे कौन डांस करता है यार, समझ ही नहीं आ रहा। ये लोग डांस कर रहे हैं कि इनके पिछवाड़े में चनूने काट रहे हैं। अम्मा ए अम्मा,
सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
और बेटा ये जो सरकते हुए तू नीचे आ रहा था ना, अगर एक बार और यहां पर सरक जाता ना तो डायरेक्टर से बस यही बोलता कि अब मैं नहीं कर पाऊंगा।
मैं ऑमलेट खाऊंगा।
ऐसे ऑमलेट खाते रहो, मचाते रहो, मौज मस्ती करते रहो। और पिछले पोस्ट में मैंने बोला था कि वीडियो बड़ा बनाऊंगा, लेकिन यार वो वाला वीडियो बन नहीं पाया, क्योंकि कभी कभी आप जैसा चाहो वैसा हो नहीं पाता है ना। तो मशीन वशीन चलती रहती है, घी घी घूं घूं, बहुत यार, तो माइंड डिस्टर्ब हो जाता है। जो आप सोचे रहो वैसा बन नहीं पाता ना, तो फिर दिमाग ठीक से प्रॉपर रह नहीं पाता, पता नहीं क्यों। तो वाला वीडियो अभी पेंडिंग में है, बना रहा हूँ धीरे धीरे, जब बन जाएगा तब आ ही जाएगा, क्या ही करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, नहीं पसंद डिसलाइक करो, ऐसा तो नहीं जान दूंगा। और इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो फॉलो करो। चलो मिलता हूँ वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।
रात के 2 बज रहे हैं, पब्लिक सो रही है। हो।